सावधान हो जाएं, क्योंकि ये गलती अक्सर करते हैं, जो गलती हम लोग को इस बार CGL में नहीं करना है। प्रत्येक स्टूडेंट्स ये गलती करता है और देखा जा रहा है कि वो झारखंड का हो या फिर इंडियाज़ का हो, सारे इंडिया में यही स्टूडेंट्स जो है गलती करता है, जो कि गलती नहीं करना है। और हम लोग को एक महीने की रणनीति कैसी होनी चाहिए, आज हम लोग इस VIDEO में टोटल देखेंगे। ये आपका कोई class का VIDEO नहीं है, ये आपका कोई class का VIDEO नहीं है, लेकिन class से भी ऊपर का VIDEO है। अक्सर ये गलतियां करती हैं, सारी गलतियां। अब क्या गलतियां करती हैं, सारी चीज़ आज हम लोग डिटेल्स में जानेंगे और कब होगी EXAM ये भी हम लोग जानेंगे। और ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना है कि भाई कब होगा EXAM, भाई EXAM कैसे हम देंगे इस पर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। एक महीना बचा हुआ है, ठीक है, अब उसका रणनीति कैसा होना चाहिए ये हम लोग का माइंड में घूमना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा दिमाग लगाइएगा तो फिर कुछ और रिजल्ट हो सकता है। किस प्रकार से नोट्स बनाएं कि सफलता प्राप्त हो, सारी चीज आज हम लोग जानेंगे। क्या हम लोग को करना चाहिए, कैसे शॉर्ट नोट्स बनाएं, क्या गलतियां करते हैं स्टूडेंट्स, क्या EXAM देने समय गलतियां करते हैं, किस प्रकार से प्रश्न आता है, सारे चीज आज हम लोग जानेंगे। और ये कोई एक सब्जेक्ट में नहीं है, एक सब्जेक्ट का बात नहीं है, ये सारे सब्जेक्ट का मैं बात कर रहा हूं, सारे स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहा हूं। तो आपको जो है सबसे पहले संकल्प लेना होगा। संकल्प ले कि भाई एक सीट आपको लेने हैं। कितने सीट लेने हैं? एक सीट आपको लेने हैं, एक सीट आपको लेने हैं भाई, लेने हैं, ठीक ना। इस बार संकल्प है एक सीट लेना है, बस आपका यही एक संकल्प होना चाहिए। अब चलिए भाई, स्टूडेंट्स लोग जो है, और EXAM जो है 15 अक्टूबर का हो सकता है, लेकिन ये आप माइंड में एकदम भी ना रखें और टेंशन ना ले कि भाई 15 अक्टूबर को होना है, अदरवाइज कुछ नहीं हो सकता है। अब सोचिए कि एक महीना आपको यही एक महीना तैयारी को लेकर एकदम जी जान मेहनत, एकदम पसीना बहा देना है, तोड़ देना है, ठीक है, फोड़ देना है। एक महीना अपने आप को बंद कर लेना है कमरे में, किसी से नहीं मिलना है, कोई नहीं है अपना, ठीक है। बस ये बात आपको ध्यान में रखने हैं। और मैं बात करूं कि चलिए हम लोग एक महीना की सैर पर चले, और एक महीना के चलने जो है सैर पर चलने का समय आ गया है। भाई कैसे चले, ठीक है, किस प्रकार चलें। तो देखिए रिवीजन ये जो है एक महीना का रिवीजन टाइम है और स्मार्ट तरीके से short notes and short की के साथ हम लोग को मेहनत करना है। भाई कोई भी चीज का आप शॉर्ट की बनाए, शॉर्ट नोट्स बनाए, या तो आप कॉपी में बनाए या अपने डायरी में बनाए या फिर उसको चिपका दें, शॉर्ट की बनाए। जैसे कोई कवि के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, कोई कवि के बारे में ही शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट की क्या होता है, कोई कवि के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स लोग गलतियां क्या करते हैं वो सारे चीजें भी बता रहे हैं, लेकिन एक महीने में शॉर्ट नोट्स और ये रिवीजन टाइम है, ये स्टार्टिंग का टाइम अब नहीं रहा कि आप स्टार्ट कर रहे हैं अभी से course. This is not time to start any subject any, क्योंकि अगर आपका एक महीना बचा हो ना तो वो स्टार्ट करने का टाइम नहीं होता है। अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो वो अपने मन को सांत्वना दे रहे हैं, ठीक है, वो स्टार्ट करने का टाइम नहीं है। That's the revision of revision time, यानी कि आप कवि के बारे में पढ़ रहे हैं तो बस आप एक शॉर्ट नोट शॉर्ट की बनाइए, जन्म, निधन, उसका रचना क्या है, इंपॉर्टेंट रचना क्या है, विवाह कब हुआ, कितने बच्चे हैं, पत्नी का नाम क्या है, पति का नाम क्या है, बस आपको इतने चीज उसमें मेंशन रखने हैं। अगर आप कहानी का शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं, कहानी का, तो भाई पात्र कितना है, कौन सा पात्र है, और पात्र का नाम लिख दीजिए, लेखक का नाम लिख दीजिए, बस। देखिए कहानी में क्या आपको लिखने हैं, कहानी में कोई भी कहानी का अगर शॉर्ट नोट्स और की बनाना हो तो आप पात्र लिखिए, ठीक है। ये आपको जो है that's a revision, कि रिवीजन कैसे किया जाता है स्मार्ट, स्मार्ट तरीके से, ठीक है। तो पात्र लिखिए, दूसरा लेखक का नाम लिखिए और पात्र का भी नाम लिखेंगे कि पात्र कितने हैं। बस आपको कुछ नहीं लिखने हैं, आपको सारा कहानी एक बार जरूर पढ़ लेंगे, ठीक है, कहानी एक बार जरूर पढ़ लेंगे, पात्र जो है आप याद रख लेंगे, ठीक है। आप ये सब हो गया, कहानी, कविता, शॉर्ट नोट्स, ये सब सारे कर लेंगे। अब चलिए कि आपको एक मंथ जो है अपने आप को एक मंथ कमरे में बंद कर लो, किसी से ना मिलो, दोस्त के साथ कभी मत रहना। अभी एक महीने का जो टाइम है, बुरे संगति का असर बहुत ही बुरा पड़ता है। अरे संगति का अर्थ आप लोग जानते हैं? संगति का जो अर्थ क्या होता है आप लोग को पता है? संगति का अर्थ जो होता है ना, वो संग संग गति होता है भाई। तो अभी जो एक मंथ का समय है ना, वो बुरे संगति से आप लोग एकदम दूर रहें, लड़ाई झगड़ा से बचकर रहें, ठीक है ना। थोड़ा थोड़ा बात के लिए गुस्सा होना बंद करें, एकदम दिमाग को शांत रखें, कमरे में बंद कर लें और रिवीजन इतना तगड़ा करें कि देखने वाला देखते रह जाए। क्योंकि जब आंधी और गुस्सा आता है ना, वो जब चला जाता है तभी आपको पता चलता है कि कितना लॉस हुआ है, कितना आपको बेनिफिट्स हुआ है, ठीक है। तो एक महीने आपको कमरे में बंद कर लेने हैं भाई, और यही संकल्प लीजिए इसी VIDEO के साथ। अगर आप स्किप करते हैं ना, अभी बहुत सारे आपको चीज मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि ये सब्जेक्ट का कोई VIDEO नहीं है, ये सब्जेक्ट से भी ऊपर का VIDEO है। अक्सर क्या-क्या गलतियां करते हैं, ठीक है, वो गलती नहीं करना चाहिए। यही सब स्टूडेंट्स गलत करते हैं कि भाई संगति, बुरे संगति के चक्कर में पड़ गए, लड़ाई झगड़ा करने लगे, क्या उसका माइंड में पढ़ाई होगा जब माइंड उसका शांति नहीं है तो। चलिए और नेक्स्ट है, don't try to be specialist in one subject. कहने का मतलब है कि कोई एक सब्जेक्ट में अगर सफलता पानी हो ना, कोई जॉब लेना हो ना, एएसओ अगर सीजीएल में बनना है ना, कोई भी जेपीएससी का निकालना हो या यूपीएससी का निकालना, कोई भी, ये आपको कि don't try to be specialist in one subject. आपको कोई टीचर नहीं बनना है भाई, ठीक है, आपको कोई टीचर नहीं बनने हैं। अक्सर आजकल जो टीचर होते हैं इसी प्रकार से होते हैं भाई, एसएससी का तैयारी करने गए हैं, जेपीएससी का तैयारी करने गए हैं और कोई एक सब्जेक्ट उनका बहुत अच्छा है, जैसे हिस्ट्री अच्छा है तो वो हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते वो हिस्ट्री का टीचर बन गए, ठीक है, ऐसे पढ़ते पढ़ते वो साइंस का टीचर बन गए, ऐसे पढ़ते पढ़ते वो झारखंड का टीचर बन गए। Then don't try to be specialist in one subject. आपको अगर सफलता पाना है, एक सीट लेना है, देन यू हैव टू, आपको ध्यान देने हैं होल सब्जेक्ट, आपको होल सब्जेक्ट पर ध्यान देना है। भाई ध्यान कैसे देने हैं भाई, जिसका जो है अधिक मार्क्स रहेगा, जिसका ज्यादा मार्क्स रहेगा उस पर ज्यादा समय देना है, ठीक है। ये सब पॉइंट्स आप लिख सकते हैं या फिर आप अपने जहन में डाल लीजिए, माइंड में डाल लीजिए, ठीक है। अब देखिए, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट ज्यादा मत पढ़ना भाई। आपको ना बहुत सारे जो स्टूडेंट्स को मैंने देखा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने देखा है कि भाई मैथ लेकर सुबह सुबह बैठ जाते हैं, भाई मैथ मुझे बहुत अच्छा लगता है, भाई मुझे साइंस बहुत अच्छा लगता है, वो लेकर बैठ गए, रगड़ रहे हैं दिन भर, रगड़ रहे हैं। क्यों भाई? क्योंकि उसका इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है वो। तो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट पढ़ना बंद करो। आपको अगर सफलता पाना है तो होल सब्जेक्ट, आपको पूरा सब्जेक्ट पर ध्यान देने हैं भाई। कैसे ध्यान देने हैं? वही smart work, smart short trick, short notes के साथ रिवीजन करने हैं, ध्यान देने हैं, पढ़ने हैं।
कम से कम छह महीना का आप लोग टारगेट बनाएं, शॉर्ट टाइम टारगेट कभी ना बनाएं कि भाई मैं तो दो महीना में खत्म ही कर दूंगा। डोंट, डोंट डू दिस। छह महीना का कम से कम होना चाहिए, अदरवाइज साल भर का। अगर इस बार नहीं होता तो अगले बार का कर लो, इस बार नहीं होता तो अगले बार का कर लो, लेकिन शॉर्ट टाइम पीरियड का आप कभी टाइम मत बनाना, नहीं तो आपका वो टाइम बर्बाद ही होने वाला है एक महीना, ठीक है ना। अगर आप पढ़े हैं that's the revision time, not आपको है कि कोई आप नया सब्जेक्ट ना पढ़ें, जो है आप एकदम रिवीजन करें, ठीक है, होल सब्जेक्ट पर, ठीक है। इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट पढ़ना बंद करो, क्योंकि इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट वाले आज तक वो सफलता प्राप्त नहीं किए। अब ये मत सोचिएगा कि सर आपने क्या किया, तो मैं अपने बारे में भी आज बताऊंगा, ठीक है। मैंने दो जॉब रिजाइन मारा है, ठीक है, तो मैं अपने बारे में सबसे लास्ट में बताऊंगा, और मैं अभी क्या मैं वर्क कर रहा हूं वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो मेरे बारे में अभी आपको यही माइंड में आ रहा होगा, मेरे बारे में ज्यादा मत सोचें, ठीक है, क्योंकि मैंने दो जॉब को रिजाइन मारा है और अभी तीसरा जॉब मैं कर रहा हूं। नेक्स्ट यही है, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट ज्यादा मत पढ़ो, ठीक है, होल सब्जेक्ट पर आपको ध्यान देने हैं। नेक्स्ट चलिए, स्टूडेंट गलती क्या करता है, यही सब गलतियां करते हैं, और भी सारे बहुत गलतियां हैं, सारे आज मैं आपको बताने वाला हूं, सारे चीज आपको डिटेल्स में मैं बताऊंगा। देखिए, कोई भी सब्जेक्ट का है, कोई भी सब्जेक्ट कैसे पढ़ना है, कौन से सब्जेक्ट, सब्जेक्ट पर ज़्यादा ध्यान दें, तो भाई कमज़ोर सब्जेक्ट पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। कमज़ोर सब्जेक्ट को, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट को ज़्यादा ना पढ़ें, उसे कम पढ़ें, बल्कि जो आपका ज़्यादा कमज़ोर सब्जेक्ट है उस पर ध्यान दें। लेकिन इंडियाज स्टूडेंट्स क्या है, आजकल के स्टूडेंट्स का क्या है कि भाई जो कमज़ोर सब्जेक्ट रहेगा ना उसको एकदम ट-, मतलब टारते रहेगा। टारने का मतलब समझ रहे हैं, नेग्लेक्ट करते जाएगा। ये झारखंड का स्टूडेंट हो या कोई भी स्टेट का स्टूडेंट हो, ऐसे ही होता है उसके साथ। और वो कमज़ोर को, सब्जेक्ट को कमज़ोर और करते जाता है, करते जाता है। लास्टली क्या होता है, एक सब्जेक्ट का वो टीचर बन जाता है। आपको टीचर बनना है तो भाई आपको ध्यान देने हैं, जो सब्जेक्ट से ज़्यादा आपको मार्क्स पूछ रहे हैं उस पर ज़्यादा आपको ध्यान देने हैं। जैसे अभी सीजीएल में आप लोगों को क्या करना है, यानी कि सीजीएल में लैंग्वेज पेपर झारखंड हो गया, ठीक है, लैंग्वेज पेपर झारखंड, इससे तो ज़्यादा है, तो आपको उसी के अनुसार समय देना है, अपने अनुसार। मैं बोल दूंगा कि भाई आप पेपर टू में जो लैंग्वेज पेपर है उसमें तीन घंटा ध्यान दे दो, तो भाई क्या आप तीन घंटा देंगे? नहीं, अपने अनुसार उसको आप अपने अनुसार अधिक टाइम दे सकते हैं। मार्क्स के अनुसार आप समय देंगे और कमजोर सब्जेक्ट पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे। सुबह लेकर बैठ नहीं जाना है, रगड़ते नहीं रहना है मैथ। नेक्स्ट, और क्या करते हैं, सिलेबस के अनुसार पढ़ें, भले ही आपका कोई सब्जेक्ट में इंटरेस्टिंग ना हो, समझ में आया, सिलेबस के अनुसार आपको पढ़ने हैं।
ठीक है ना। सिलेबस को ध्यान में रखने हैं कि भाई पिछली बार कौन सा प्रश्न किस प्रकार प्रश्न पूछा था, उसको आपको ध्यान में रखने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ध्यान में रखने हैं, ठीक है। ये सब सारी चीज पर आपको ध्यान रखने होंगे, ठीक है, तब आपको सफलता प्राप्त होती है। और देखिए कमजोर सब्जेक्ट पर हमेशा ध्यान देना, ठीक है। ऐसा नहीं कि इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट पर पढ़ रहे हैं भाई, पढ़ रहे हैं भाई, कोई फायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, दोस्त संगत से दूर रहे। बुरा संगति जो होता है ना, कोई भी अभी संगति से दूर ही रहे भाई, लड़का हो या लड़की हो, अभी एक महीना सारा चीज भूल जाओ, एक महीना एकदम सारे भूल जाओ। समय होता है, अगर बात भी आप कर रहे हैं भाई, सारे चीज जरूरी है, बहुत चीज जरूरी होते हैं भाई। एक समय फिक्स कर लीजिए ना कि मैं आपसे आधा ही घंटा बात करूंगा दिन भर में, 24 घंटा में भाई, दिन भर फोन से आपसे चिपका नहीं रहूंगा, क्योंकि मेरे लाइफ का सवाल है। अगर मेरा लाइफ में अभी अच्छा करूंगा तभी आप रह सकती हो या रह सकते हो, ठीक है। तो आधा घंटा बात करें, समय फिक्स कर ले अपने समय के अनुसार, चिपके ना रहें, क्योंकि ये आपका सफलता का समय है। फिर ऐसा मौका नहीं आएगा कि भाई सीजीएल का 2000 सीट आया है भाई इस बार कर लेना है। तो भाई देखिए इसके लिए कुछ त्याग करना पड़ता है सफल होने के लिए। आज आप देखते हैं कि भाई ये आज 9 रैंक लाया यूपीएससी में, 9 रैंक, कोई लाता है 10 रैंक, भाई ऐसे ही नहीं लाता है, ठीक है, ऐसे ही नहीं लाता है वो, वो कुछ करता है, वो अपने वर्क में 100% देता है। तो आपको 100% इस बार देने हैं। दोस्त की संगति से दूर रहें, ठीक है, और लड़ाई झगड़ा से अभी एक मही-, मंथ दूर ही रहें, माइंड को डिस्टर्ब फालतू चीज़ों में ना करें। और अपना अगर बात भी करने हैं, क्योंकि भाई सारे चीज़ होते हैं, सारे प्रकार के स्टूडेंट्स होते हैं, बहुत प्रकार के, क्योंकि आजकल ये जनरेशन ही है, तो आप टाइम फिक्स करें, क्योंकि आपका ये लाइफ का सवाल है। एसओ का सीट फिर इतना नहीं आने वाला है झारखंड में, ठीक है। और भाई तो ऐसा कोई हो ही नहीं सकता कि जो ये आपका सूर्य और चंद्र ग्रहण ना लगा हो वैकेंसीज पर, तो इस पर आपको नहीं ध्यान देने हैं। धार्मिक चीज़ों चाहे पॉलिटिक्स, आपको अभी कुछ नहीं ध्यान देने हैं, सिर्फ आपको ये सफल होना है कि कैसे मैं सफल हूं, ठीक है। और देखिए आज तक जिनका भी रिजल्ट हुआ है ना, कोई स्पेशल सब्जेक्ट पढ़ने से नहीं हुआ है कि भाई कोई एक, एक ही सब्जेक्ट पढ़ के, मैथ सब्जेक्ट के लिए सिर्फ एक हिस्ट्री पढ़ के क्या यूपीएससी का वो आईएएस बन गए, आईपीएस बन गए, नहीं, उन्होंने होल सब्जेक्ट पर ध्यान दिया, ठीक है। तो आपको होल सब्जेक्ट, अधिक मार्क्स, अधिक टाइम। नेक्स्ट जो है इजी क्वेश्चंस, इजी क्वेश्चंस। देखिए अभी EXAM का टाइम, EXAM सेंटर का बात हो रहा है, ये आपको कोई नहीं बताएगा। मैंने बहुत सारे EXAM दिए हैं, ठीक है, मैंने बहुत सारे EXAM दिए हैं। 12 एलेवेंथ पास करते ही, ट्वेल्थ पास करते ही बहुत सारे ए आई ट्रिपल ई हो गया, आई आई टी का हो गया, मैंने बहुत सारे EXAM फेस किया है, बहुत सारे झारखंड का भी EXAM फेस किया है, जे पी एस सी का किया है, यू पी एस सी का किया है, ठीक है। तो और ये मेरा एक्सपीरियंस केवल नहीं है, इजी क्वेश्चंस आते हैं बट आप गलती करोगे, इजी क्वेश्चंस आते हैं बट आप गलती करके आओगे, एकदम मैं लिख के देता हूं। और इस बार अभी भी बोल रहा हूं, आप कितना भी ये कर लीजिए रिवीजन, अगर स्मार्ट रिवीजन नहीं करते हैं ना तो आप जाना पहचाना प्रश्न 10 प्रश्न आप गलती करके आओगे, एकदम मैं लिख के देता हूं। मैं कोई आज अपना सब्जेक्ट या फिर कोई अपना यूट्यूब का प्रचार नहीं कर रहा हूं। आप 10 से यानी कि 8 से 10 प्रश्न एकदम गलती करके आएंगे। कैसे भाई? कंफ्यूजन में, अरे भाई EXAM से निकल, अरे भाई 4 दिन और समय मिल जाता ना तो हम इतना कर देते, अरे भाई थोड़ा सा और मुझे एकदम थोड़ा सा समय मिल जाता ना तो हम एक कर ही देते। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप वहाँ कोई झंडी नहीं गाड़ने गए हैं और झंडी नहीं गाड़ देंगे। 6 महीना आपको समय मिला, 1 साल समय मिला, कुछ कबाड़ नहीं पाए तो आप 4 दिन में कुछ नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो पहला बात कि आप EXAM सेंटर में जाएं तो कंफ्यूजन अपने माइंड में कुछ ना रखें, और आपको रिवीजन कैसे करना है ये भी बात मैंने पहले ही बता दिया है। तो इजी क्वेश्चंस आएंगे यहाँ भी। जैसे मैं बता दूं, अगर यही आपसे प्रश्न पूछूं, डायरेक्टली प्रश्न पूछ रहा हूं, उपेंद्र पाल नहन जी का जो है विवाह कब हुआ था, ठीक है। कालिदास की पत्नी का क्या नाम था, आपका माइंड में आया? अरे नहीं ना आएगा जी, वहां भी आप कंफ्यूज होइएगा। अरे अरे 1950 था कि 1951 था, समझ में नहीं आ रहा है। मैंने भी बहुत गलतियां की हैं, ठीक है, बहुत गलतियां की। अच्छा अच्छा क्वेश्चन जो मैं जिंदगी भर पढ़ रहा हूं वो क्वेश्चंस गलत करके आया है। अरे ये मैंने क्वेश्चंस गलत करके आया था EXAM में, मैं इतना अफसोस किया, वो, वो EXAM अभी तक मैं अफसोस करता हूं कि ओहो मैं क्यों गलती है। प्रकाश अनुदैर्ध्य तरंग है कि अनुप्रस्थ तरंग है, एकदम हवा हवाई में उस टाइम जब जोश रहता है ना भाई, यस मार दिया तो भाई मार दिया, ऐसा बहुत सारा क्वेश्चंस होते हैं। मैंने खुद गलती किया था, लेकिन इंसान जो है गलती से ही सीखता है और गलती करनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये अभी आपको जो है शॉर्ट की शॉर्ट नोट्स का समय है, आप अच्छे से तैयारी करें, ठीक है। तो ये जो है एग्जाम्स में जो है ये आप ऐसा कंफ्यूजन ना रखें, ऐसा आप प्रैक्टिस करें कि आपका ये गलती ना हो, क्योंकि आप अगर एक गलती करते हैं ना तो आप दस हज़ार स्टूडेंट्स के पीछे चल जाते हैं। याद रखिएगा, एक हज़ार स्टूडेंट्स के पीछे आप चल जाते हैं, क्योंकि पॉइंट फाइव का जो है आपका यहाँ मेरिट बनता है, पॉइंट फाइव को लेकर पॉइंट फाइव पीछे है, देन आपका मेरिट नहीं बनने वाला है। आपको ये लग रहा होगा कि सर आज क्या बता रहे हैं, ये आपका कोई class नहीं है, बट ये कर लिए तो आपको कुछ तो कुछ होगा, कुछ तो कुछ लगेगा कि इस प्रकार से करें। पंद्रह अक्टूबर को EXAM हो सकता है, ठीक है, लेकिन दिमाग मत लगाना उसमें कि भाई पंद्रह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर, नो, बस आपके पास एक महीना है, बस इतना माइंड में रखें कि पंद्रह अक्टूबर को है और मुझे एकदम पंद्रह अक्टूबर को दे ही देना है। भाई पंद्रह अक्टूबर का हो या पंद्रह नवंबर का हो, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, समझ गए। और आप लोग ये बात समझ ही गए होंगे कि किस प्रकार से हम लोग को तैयारी करना है। और किसी को ठेस पहुंचा होगा तो उसके लिए सॉरी। और हाँ, मैंने क्या बोला था अपने बारे में, ठीक है, तो सबसे पहले मेरा जो EXAM हुआ था, मैं तो jpsc का प्रिपरेशन कर रहा था स्टार्टिंग से ही, लेकिन मेरा जॉब हुआ सबसे पहले एकदम बिना तैयारी। जैसे मैंने jpsc का प्रिपरेशन किया, मैं, मैं अपने बारे में बता रहा हूँ, अगर आप सुनना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, देन आप सुन सकते हो। मैं jpsc का प्रिपरेशन कर रहा था, ठीक है, jpsc का प्रिपरेशन कर रहा था और उसके पहले मैंने जिला पुलिस का EXAM दिया। बस मैं EXAM देकर देख रहा था। तीन महीना मेरा हुआ था jpsc का प्रिपरेशन किए हुए, मैंने EXAM दिया, वो EXAM निकल गया जिला पुलिस और हो भी गया, ठीक है, जिला पुलिस हो भी गया। मैंने अपने दादाजी से पूछा, पिताजी से पूछा कि मैं क्या करूं, jpsc का प्रिपरेशन कर रहा हूं, जिला पुलिस में हो गया है। तो दादाजी मेरे हेडमास्टर भी हैं, वो रिटायर हो चुके हैं। तो वो एक बात बोले कि बेटा जो आपको पहले मिले ना उसे ले लेना चाहिए। मेरा एम तो था jpsc, ठीक है, लेकिन दादाजी क्या बोले कि बेटा कर लो। और ये बेनिफिट्स क्या था कि मेरे घर के, यानी कि मेरे घर से दस किलोमीटर के रेंज में ये हुआ, तो यहाँ एक पॉजिटिव पॉइंट बन गया था कि भाई मेरा 10 किलोमीटर से अंदर में वो भी सेंटर पर जा रहा है और घर भी पड़ रहा है, यानी कि यहाँ अच्छे से हम प्रिपरेशन कर सकते हैं। मैंने ये जॉब ज्वाइन कर लिया, ठीक है, मैंने ये जॉब ज्वाइन किया, ठीक है। फिर एक हुआ, ठीक ना, मैंने इसे ज्वाइन कर लिया। अब देखिए क्या होता है, मैंने JPSC का EXAM भी दिया, मेरा EXAM भी निकला, पीटी निकल गया, मेंस में मेरा गड़बड़ी हो गया। दैट्स यही गलतियां के कारण मैंने अपने गलतियों से बहुत कुछ सीखा है, मैंने अपने गलतियों से बहुत सीखा है, ठीक है। आपका सेकंड पॉइंट नहीं बताए दोस्तों, तो ये VIDEO मुझे पता नहीं कि आपके लिए लाभदायक हो या ना हो, मुझे नहीं पता, लेकिन आपको इस प्रकार से करने हैं। तो चलिए इसी के साथ class को समाप्त करते हैं। और VIDEO ये आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर बोलेंगे, क्योंकि ये VIDEO नहीं था, एक अपना एक एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था और ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था। तो इस बार तोड़ देना है भाई, ASO का शीट मुझे चाहिए, यही आप संकल्प रखें। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this VIDEO। जय हिंद, जय भारत। और भी बात जैसे कि AD CLASSES, ठीक है, AD CLASSES app पे अगर आप Jharkhand का तो बुलेट ट्रेन Jharkhand GK प्लस 380 पेज का Jharkhand नोट्स है, अगर ये आप दोनों कर लेते हैं तो आपका एक भी प्रश्न Jharkhand से नहीं छूटेगा, क्योंकि बुलेट ट्रेन, ट्रेन Jharkhand GK में आपका करंट अफेयर्स भी कराया जा रहा है। इसका जो है AD CLASSES app पे कोर्स अवेलेबल है, या फिर double eight six three double eight four two eight one पर आप मैसेज भी कर सकते हैं। 249 में इसका कोर्स है। nagpuri का जो पेपर 2 है, nagpuri का पेपर 2 का 499 में इसका कोर्स पूरा फुल ऑफ फ्री, अभी जो है फुल ऑफ कॉस्ट ये मिल रहा है 499 में। टेस्ट अभी चल रहे हैं 199 में, टेस्ट चल रहे हैं, 20 प्लस टेस्ट आपको यहाँ मिल रहे हैं। दूसरी बात, ये जो है AD CLASSES app पे हिंदी का भी टेस्ट चल रहे हैं, हिंदी आप टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Jharkhand का भी टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्यूटर CGL के लिए, ठीक है, CGL का जो भी स्टूडेंट्स तैयार कर रहे, तैयारी कर रहे हैं, वो कंप्यूटर, कंप्यूटर का एकदम बहुत ही बेहतरीन आपके लिए नोट्स लाया गया है, ठीक है। उसका जो अभी फ़ी है 149 है, आप, आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, जितना सिलेबस है उतना सारा कवर किया गया है, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद वॉचिंग फॉर this VIDEO। जय हिंद, जय भारत।